डी फार्मा कर रहे हैं श्ट्रेंड के मन में अलग अलग पर करके डाउट होते हैं उसमें से एक सबसे बड़ा जो डाउट है वह यह भी है कि कि यह डी फार्मा का जो सेशनल एकजाम होता है उसका नंबर हमारे माक्षिट में एड होता है कि नहीं अगर हम एकजाम नहीं देत है और इसका प्रसेंटेश पे उबरहा हमारे माक्षिट पे क्या इफेक्ट पड़ता है तो आज के इस वीडियो में करेंगे कंप्लीट डिटल से बातें उससे पहले मैं आपको बता दू कि आप अगर सोशल मीडिया प्लेट फार्म पे खास्तोर से इस्टाग्राम पे उदित दे रखा है अपने सोशल मीडिया के सभी प्लेट फार्म का अब हम बात करते हैं आपके टॉपिक पे कि सेशनल इग्जाम को इंटर्नल इग्जाम भी बोला जाता है जरूरी नहीं है कि सभी कॉलेज एक साल में तीन बार ही ले डी फार्म के जो अलग पर के कॉलेज या इन सेशनल का बहुत से से माक्षित अलग अलग इनिवर्शिटी या बोट का हो सकती हैं जिसमें सेशनल इंटर्नल इग्जाम का इंटर्नल नंबर का कोई जिक्र ना किया गया हो लेकिन फिर भी वह होता है आप ऐसे समझ लेजिए कि जो आपका फाइनल इक्जाम होता है जो ब बीटी उपी में अलग से दिखाया जाता है उस तरह से अलग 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 इन्वर्शिटी बोर्ट के माक्षिट पे यह चीज़े किलियर में नहीं होता है और आपके फैनल माक्षिट में एड भी होता है अब हम बात करते हैं क्या देना जरूरी है कि नहीं जरूरी है यह एक प्रकार का प्रेक्टिस है प्री एक्जाम की तरह आप समझो इससे आपको एक अच्छा खासा अनुवह मिलता है कि आप उस सब्जेक्ट में कितना नंबर लेजल में ला सकते हो आप कैसे हो पढ़ने में इसी के साथ साथ जो आ लिखते हो उसमें जो आपना कॉपी होती है उसी के बेस पे जो आपके मार्च बहेंजे जाते हैं थैंज्ड लेकिन जरूरी होता है कभी लगें कभी चेक्ग और दौर में पकड़ा जाता है कि इस नहीं मुल्द कर आँं को तो समझ में दीरे दीरे आरा होगा कि भाई ज है बहुत से बच्चे इससे जो सेशनल इग्जाम देते हैं उन्हों को समझ में आता है कि अच्छा वाकई में इस तरह से कोई से पूछे जाएंगे और जब उनका माक्स भी उनको पता चलता है कि हमने इतना नंबर लगा है इस सब्जेक्ट के सेशनल इग्जाम में तो से पुड़ा तरह से यकीन है कि जितने भी हमारे देखते हो हमें लगता है कि 80% स्टुडेंट वही टाइप के हैं जो अच्छे से स्टड़ी नहीं करते हो तो अगर आपका आर्दस नमर आ रहा है तो बहुत जादे टेंशन लेने की बात नहीं है आपके जो माक्षित में न से से लिग्जाम ज़री है आपको देना चाहिए छोड़ भी देते हो तो बहुत से कॉलेज मैनेज कर लेते हैं लेकिन इसके चकर में आप ना पड़े इसका फाइनल माक्षित में माक्ष जो नमबर है वेड होता है और परसेंटेज भी आपका इससे बनता है तो यह था तो यह समझ में लगभग आपको आगया होगा और इसी प्रकार से आपका नमबर भी एड होता है और इस से रिलेटेड और भी कोई अगर आपको कंठूजन है कोई डाउट है तो कुछ बिड्रोज हैं ड़ी फार्मासेशनल एक्जाम से लेटेड जिसको कंप्लीट में इध लिंक है वीडियो को क्लिक करके आप देख सकते हैं प्लेलिस्ट का लिंक जो है उधर कमेंट बॉक्स में दे दिया जाएगा प्लेलिस्ट एक कंप्लीट बना दी गए है डी फार्मासेशनल एक्जाम पर तो उससे आप देखना ना भूलिएगा वह आपके लिए बहुत है और आप घर से ही ओनलाइन एक कोचिंग की तरह अपनी स्टडी करें तो उधित फार्मसी अप्लिकेशन को अपने फॉन में इस्टॉल कर लिजिए प्ले स्टॉर पे मिल जागा ऐसा कुछ अप्लिकेशन आपको दिख रहा होगा प्ले स्टॉर पे उधित फार्मसी आप स फश्ट यर हो यहों डी फार्मसी कंड कभी आपके पास टाइम है आप यहां पे पढ़ सकते हैं कंप्लीट रिकॉड़ेड वीडियो होती है प्री रिकॉड़ेड जो वीडियो अप्लोड कर दी जाती है डेमो अगरा लेडी दिया हुगा है पीडिया है और एक्जाम से जस सब्सक्राइब कर सकते हैं कोई डाउट है कोई दिक्कत है कोई समस्या है तो जो नंबर दिखरा है इस नंबर पर आप कॉंटेक्ट कीजिए कॉल कीजिए कॉल करने का टाइम है सुबह 8-2 से लेकर के साम 6 बज़े तक अप्लिकेशन डिपार्टमेंट के जो भी लोग हैं आ आपका जो कुछ डाउट रहोगा और क्लियर हो गया होगा फिर भी अगर कुछ डाउट है कुछ कंफूजन है तो कमेंट बोक्स खाली पड़ा है आईये कमेंट बोक्स में बताएए कि क्या समस्या है उसका मेरी प्लाइदेने का कोशिस करूंगा हो सब्सक्राइब तो मंड प्लीट जानकारी दिये जाती है कोई भी न्यूज अपडेट सर्कूलर नया कुछ प्लान हो आपके लिए चाहा त्यारी से लेटेड हो एक्जाम से लेटेड हो जो भी है तो उमीद है कि ये वीडियो समझ में आई होगी ये चैनल भी समझ में आ रहा होगा कि खास्तोर से बेसी है तो मिलते हैं फिर नेक्स वीडियो में तब तक करे सभी को बाई बाई